भाई एलोन MUSK दुनिया के सबसे अमीर इंसान और मार्जिन अगर आप देखेंगे तो लगभग सेकंड पोजीशन से वो दुगने से भी आगे है। वो यहाँ पर एक खास ट्वीट कल किए और एक खास इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जो लिथियम बिजनेस है, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल में काम में आता है, lithium business is a licence to print money, यानी कि लिथियम बिजनेस में अगर आप निवेश करेंगे तो ये एक लाइसेंस है जहां पर आप मनी को प्रिंट कर पाएंगे, पैसे को छाप पाएंगे एंड you can't lose, और आप इसमें कभी हारेंगे नहीं फ्यूचर में। ये शब्द है एलोन MUSK के, दुनिया के सबसे अमीर इंसान के। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं पांच ऐसे भारतीय शेयर बाजार में लिथियम बिजनेस स्टॉक्स जिसमें आप निवेश करके, जिसमें आप पैसा लगा के पैसा बना सकते हैं अकॉर्डिंग टू एलोन MUSK. तो कौन से है वो पांच शेयर भारतीय शेयर बाजार में लिथियम बिजनेस वाले, और पांच में से दो बेस्ट शेयर जो मैं आपको बताऊंगा जिसमें आप कर सकते हैं निवेश। आज के वीडियो में हम जानेंगे, बहुत ही खास वीडियो यहां पर रहने वाला है, थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा। और एलन MUSK के बारे में मेरा क्या ओपिनियन है, लिथियम बिजनेस के बारे में मेरा क्या ओपिनियन है, ये भी इस वीडियो में हम आगे जानने वाले हैं। तो नमस्कार, मैं अंकित, शुरू करते हैं market maestro philosophy of long term investing. अब लिथियम बिजनेस क्या होता है वो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। उससे पहले एलोन MUSK ने क्या कहा है वो एक बार आपको बता देता हूं। देखिए, Elon Musk tells entrepreneur Yahoo Finance के तरफ से to get into the lithium business it's a licence to print money. आगे उन्होंने कहा है you can't lose. तो एलन MUSK का यहाँ पर यह कहना है कि लिथियम जो है वो भविष्य है। अब ये लिथियम है क्या, यहाँ पर समझना पड़ेगा। तो देखिए, जो लिथियम होता है वो आप सबको पता होगा, अगर बहुत आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूँ तो वो इलेक्ट्रिक व्हीकल के बैटरी में यहाँ पर यूज़ में आता है। अभी आपने देखा होगा कि शॉर्टेज के कारण और सेमीकंडक्टर शॉर्टेज के कारण दुनिया भर के जो कार्स थे, व्हीकल्स थे, उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आई बुकिंग में। और यहाँ पर टेस्ला जिस प्रकार से शेयर बढ़ा है और जिस प्रकार से डिमांड आगे गई है, उस हिसाब से वो डिलीवरी यहाँ पर कर नहीं पा रहा है। तो यहाँ पर जो लिथियम आयन बैटरी होता है वो काफ़ी यहाँ पर सबसे पहले लाइट वेट होता है, ट्रांसपोर्ट करने के लिए इजी होता है, उसको चार्ज करना काफ़ी आसान होता है, रिचार्जेबल होता है और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पर माना जाता है। ऐसा माना जा रहा है कि इसकी करंट डिमांड 14% है, लेकिन by the end of 2030 जब दुनिया गो ग्रीन के तरफ चले जाएगी तो डिमांड यहाँ पर बढ़ के लगभग 80% के आसपास यहाँ पर हो जाएगी, यानी कि 50% का ग्रोथ है यहाँ पर इस बिजनेस में। अगर सालाना हिसाब लगाएंगे आने वाले 10 साल तक हर साल 25% का ग्रोथ यहाँ पर दिखाई दे रहा है अकॉर्डिंग टू एलन MUSK. अब अगर 25% का सालाना ग्रोथ है तो स्टॉक्स लगभग 30% के आसपास यहाँ पर जाएंगे या उससे भी ज़्यादा यहाँ पर जा सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो गो ग्रीन का सिंबल चल रहा है और जिस हिसाब से दुनिया आगे जा रही है, तो क्या पांच ऐसे भारतीय शेयर जो लिथियम बिजनेस में यहाँ पर फोकस कर रहे हैं और जिनसे आप 2030 तक खूब सारे पैसे बना सकते हैं, चलिए वो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ।
MUSK के बारे में मैं अपना ओपिनियन आपको वीडियो के आखिर में दूंगा। अभी मैं आपको बेस्ट स्टॉक्स बता देता हूं। सबसे पहला स्टॉक है BHEL। ये देखिए, ये जो है ये भेल जो है ये गवर्नमेंट स्टॉक है, आप सबको पता होगा। पचास रुपए के आसपास ये चलता रहता है, चालीस पचास के आसपास। और सबसे पहले इसीलिए मैं आपको सबसे पहला स्टॉक बता रहा हूँ क्योंकि अगर इंडिया में यहाँ पर इसने ऐसा कहा है सौ दो सौ करोड़ का निवेश करने वाला है और अगर इंडिया में ईवी को आगे बढ़ाना है तो गवर्नमेंट के बिना ये पॉसिबल नहीं होगा। तो सबसे पहले गवर्नमेंट स्टॉक की खोज के आपको बता दिया हूँ। करंटली पचास रुपये पे चल रहा है और अगर एलन MUSK की बातें यहाँ पर सही, सही साबित होती है तो ये स्टॉक में बूम आएगा, जिसके बाद ये दो सौ तक आने वाले समय में जा सकता है। दूसरा स्टॉक जो इस बिजनेस में काम कर रहा है वो है एक्साइड इंडस्ट्री। आप सबने कभी ना कभी कैसे ना कैसे इसका नाम सुना होगा। एक्साइड इंडस्ट्री इंडिया में मोनोपोली क्रिएट करता है एक और शेयर के साथ जो मैं अगला बताऊंगा, और ये बैटरी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है जो हम इन्वर्टर यूज़ करते हैं। आपने नाम सुना होगा एक्साइड इन्वर्टर, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चलता है। डेढ़ सौ रुपये का स्टॉक है, कभी भी दो सौ रुपये यहाँ पर जा सकता है। तीसरा शेयर यहाँ पर अगर हम बात करें तो वो काफ़ी खास शेयर है, वो है अमर राजा बैटरी। इनका बिजनेस कोर लिथियम के तरफ ही ज़्यादा जाता है, यानी कि ये जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो गाड़ी के लिए ही लगभग बैटरी बनाते हैं। इन्वर्टर में भी है लेकिन गाड़ी बैटरी इनका ज़्यादा यहाँ पर है और लिथियम के तरफ ये ज़्यादा फोकस करते हैं। चार सौ रुपये का शेयर है और हज़ार रुपये तक ये आने वाले समय में बड़े आसानी के साथ जा सकता है। वैल्यूएशन फंडामेंटल्स आगे आपको बताता हूँ, पहले आप शेयर सुन लीजिए ताकि हाँ यहाँ पर जिसको सिर्फ शेयर सुनना हो वो वहां तक सुने और जिसको आगे सुनना है वो आगे सुने। चौथा शेयर है काफी इंपॉर्टेंट मल्टी बैगर शेयर, सिर्फ यहाँ पर सौ रुपए के नीचे का शेयर HBL power. बहुत कम एनालिस्ट लोग इसे यहाँ पर जज कर पाए और चालीस रुपए के आसपास इसे पकड़ना था, आज ये शेयर अस्सी रुपए तक हो पाया। तो जिन्होंने भी इसे सजेस्ट किया आपको उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन और बहुत ही अच्छा यहाँ पर रिसर्च करके उन्होंने बताया और आने वाले समय में ये अस्सी रुपए से भी यहाँ पर दो सौ रुपए तक जा सकता है HBL power. पांचवा शेयर है जो लिथियम के ऊपर काम कर रहा है लेकिन मार्केट कैप काफी कम है, दो सौ करोड़ का, वो है यहाँ पर हाई एनर्जी बैटरी। अब मैंने आपको पांचों शेयर बता दिया है कौन कौन से शेयर यहाँ पर लिथियम बिजनेस में काम कर रहे हैं। अब पांच में से मैं आपको दो शेयर बताऊंगा कि आपको किस में इन्वेस्ट करना है और किस में इन्वेस्ट नहीं करना है। नहीं करने का भी कारण बताऊंगा और निवेश करने का भी यहाँ पर कारण बताऊंगा, एक एक करके। सबसे पहले डिटेल एनालिसिस बात करते हैं BHEL की। गवर्नमेंट का है, चालीस का पी है, मार्केट कैप अट्ठारह हज़ार करोड़ का है। इसमें निवेश करें तो एक तरफ आपके पास ऑप्शन है कि ये सरकारी की तरफ से बैक्ड है, सौ दो सौ करोड़ का निवेश करने वाला है, तो क्या इसमें निवेश कर ले और क्या ये शेयर चालीस से सौ रुपये में जाएगा। सिर्फ इसीलिए कि ये शेयर पचास से सौ रुपये में जा सकता है, इसमें निवेश करना गलत हो जाएगा। मैं अगर आपको बताऊं तो पी चालीस का काफ़ी ज़्यादा है, मार्केट कैप अट्ठारह हज़ार करोड़ का है, अलर्ट रहे। अगर आप इसका डेट देखेंगे तो छः हज़ार करोड़ के आसपास का है, यानी कि मार्केट कैप का तीस चालीस परसेंट डेट है, डेट काफ़ी हाई है। इस वजह से मैं इसे दूंगा थम्स डाउन। आप अगर चाहे, अगर आप एग्रेसिव निवेशक हैं तो इसे अपने लिस्ट में यहाँ पर रख सकते हैं, लेकिन दस सालों के लिए, बिल्कुल ना है। हाँ, अगर आपको 50 से 100 बनाना है तो आप रख सकते हैं, लेकिन 10 साल के प्रोस्पेक्टिव से इसमें निवेश करना रिस्की हो सकता है, क्योंकि निवेश ये काफ़ी कम कर रहा है लिथियम बिजनेस में। दूसरा शेयर की बात करते हैं, H B L power, potential threat to economy, और अगर आप देखोगे तो ये डिसरप्शन ला सकता है, ये मल्टी बैगर बन के निकल सकता है। अस्सी रुपए का शेयर है, पर करंट सिचुएशन को देखते हुए, क्योंकि अस्सी रुपए का हो गया है, पी अट्ठाईस का हो गया, मैं चाह रहा था इसको चौदह पंद्रह के पी पे ले पाऊँ। मार्केट कैप काफ़ी डिसेंट है, फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही अच्छा शेयर है, लेकिन करंट वैल्यूएशंस पे काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव हो चुका है। तो फिलहाल के लिए एच बी एल पावर पे यहाँ पर होल्ड की सजेशन होगी। अगर डिस्काउंट में मिलता है चालीस पचास रुपए पे वापस आ जाता है बाई लक, तो इसे ज़रूर ऐड करेंगे इस बिजनेस को थिंक में रखते हुए। तीसरा शेयर की बात करें उससे पहले अगर आपने डीमैट अकाउंट नहीं खुला है तो डीमैट अकाउंट खुला लीजिए, इससे अच्छा मौका आपको कभी नहीं मिलेगा शेयर बाजार में एंट्री लेने का। 50% स्टॉक्स 50% डिस्काउंट पे आपको मिल रहे हैं। तो अगर आप नीचे लिंक मैंने डीमैट अकाउंट का दिया हुआ है, अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से डीमैट अकाउंट खुलाते हैं तो आपको बहुत सारे एक्साइटिंग ऑफर और बहुत सारे चांसेस है कि आप बहुत कुछ यहाँ पर पा पाए, तो गिफ्ट पा पाए। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाइए डीमैट अकाउंट खुलाइए मेरे लिंक से, और अगर आप चाहें तो अपने फैमिली के किसी भी मेंबर का डीमैट अकाउंट खुला के अपनी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर चालू कर सकते हैं। मैं तो हमेशा मल्टीपल डीमैट अकाउंट सजेस्ट करता हूँ, खुद भी तीन चार डीमैट अकाउंट रखा हुआ है या उससे ज़्यादा भी रखा हुआ है, याद भी नहीं आता। अब आगे चलते हैं तीसरे शेयर की तरफ, वो है एक्साइड इंडस्ट्रीज। एक्साइड इंडस्ट्रीज के बारे में क्या कहना है भाई, पंद्रह का पी है, मार्केट कैप बारह हज़ार करोड़ का है, जीरो डेट बिजनेस है। तो अगर आप 10 साल के लिए निवेश कर ही रहे, भारत में इसका लगभग 40% के आसपास मार्केट शेयर है, तो दिस इज़ द चॉइस. ये वो चॉइस है जो बैठ जाना चाहिए आपके दिल में नहीं, दिमाग में, ताकि आप इसमें निवेश कर पाए। स्लो मूविंग कंपनी है, बहुत धीरे धीरे मूव करती है, पता भी नहीं चलेगा आपको, लेकिन दिस इज़ द बिजनेस. अगर आप चाह रहे हैं 2030 में कुछ बड़ा धमाका कर सकता है, उस प्रोस्पेक्टिव से एक्साइड इंडस्ट्री में आप निवेश कर सकते हैं। अगर आप ये सोच के निवेश कर रहे हैं कि एक दो साल में कुछ बड़ा हो जाएगा इसमें, उसके चांसेस कम है, क्योंकि स्लो मूविंग कंपनी है, मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा है। अच्छी चीज़ जो लगी है वो है इसमें काफ़ी अच्छा यहाँ पर जीरो डेट बिजनेस है। चौथे शेयर की बात करते हैं, हाई एनर्जी बैटरी, 200 करोड़ की यहाँ पर कंपनी है। अब देखिए जितने ट्रेडर है ना और जितने लोग मतलब जो मार्केट को सिर्फ एक महीने दो महीने के लिए खरीदना चाहते हैं, छः महीने के लिए, वो सब इसमें घुसने वाले। अभी हालत ऐसा है, देखिए ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, कभी हज़ार चले जाता है, कभी तीन हज़ार चले जाता है, कभी वापस हज़ार आ जाता है। मैनिपुलेटिव स्टॉक है, 200 करोड़ का बिजनेस है, 200 करोड़ का बिजनेस ईवी में डिसरप्शन लाने के लिए सफिशिएंट नहीं है, ना कैपिटल है, ना आर एन डी है, ना कुछ कर सकते हैं, ना मैन्युफैक्चर खोल सकते हैं, ना प्लांट बना सकते हैं, ना कुछ प्रोड्यूस कर सकते हैं। हाँ, एक चीज कर सकते हैं, वो है क्या वॉलेटिलिटी ला सकते हैं। तो यहाँ पर 200 करोड़ का बिजनेस है, इसको तो अगर मैं ही खरीद लूंगा तो ये शेयर ऊपर नीचे यहाँ पर होने लगेगा, तो बाकी आप ऑपरेटर का तो बात ही छोड़ दे। तो ऑपरेटर वाले बिजनेस से दूर रहने की कोशिश करें। हो सकता है शॉर्ट टाइम में ऑपरेटर इसे वापस 1300 से 3000 पहुंचा दे, लेकिन ऑपरेटर यहाँ पर वापस से 3000 से 1000 पे लेके आ जाएगा। बोलने का मतलब ये है, ये ऑपरेटर ड्रिवन बिजनेस है, ना कि फंडामेंटल ड्रिवन बिजनेस है। सोच समझ के इसमें निवेश करें। मेरी सलाह तो यहाँ पर इसके खिलाफ ही या नहीं है आप रहेगी। अगर आप एग्रेसिव है, ट्रेडर है, तो आप यहाँ पर सोच सकते हैं। पांचवा और आखिरी शेयर अमर राजा बैटरी, 8000 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, 30-35% का मार्केट शेयर है, जीरो डेट ये बिजनेस है, 15 का पी है। मतलब आपको क्या चाहिए इससे आगे, आपको क्या चाहिए? कोर बिजनेस लिथियम पे ही काम करता है, कार वार का ही देखता है, तो इससे ज़्यादा आपको क्या मांगता है? अगर सारी दुनिया और इंडिया ईवी के तरफ जा रही है तो ये कुछ ना कुछ तो यहाँ पर करेगा। तो यहाँ पर क्या हुआ बीच में, इसकी कहानी मैं आपको बताता हूँ, काफ़ी अच्छी लगेगी आपको। 2020 में एलोन MUSK का जब उदय हुआ तो ये जो अमर राजा बैटरी था 500-600 चल रहा था। सडनली दो महीने के अंदर 600 से ये 1000 चले गया। अब सब अंकित को पूछने लगे, भाई इसमें क्या करें, 1000 का चले गया, मैं बैटरी में इन्वेस्ट ईवी में करना ही है। मानो कि जैसे कोरोना का लॉकडाउन खुलेगा और सारी दुनिया यहाँ पर पेट्रोल बंद करके ईवी में ही भाग जाएगी। तो मैंने कहा कि इसमें थोड़ा सब्र रखे, ये डिस्काउंट में मिलेगा। तो काफ़ी सारे लोगों को लगा नहीं नहीं डिस्काउंट पे अब ये नहीं मिलेगा, अब तो 1000 से और बढ़ जाएगा। थोड़े दिन में 600 पे आ गया, तो मैंने बोला भैया 600 पे ले लो। अब फिर ये 500 पे आ गया, तो मैंने बोला 500 में भी ले लो, पर मुझे लग रहा है कि ऑपरेटर इसको 400 तक लाएगा। अभी देखो 400-500 के रेंज में चल रहा है। तो ये एक बिजनेस है, फंडामेंटल वाइज अगर आप देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बिजनेस है। अब ये किसी प्रकार से मैनिपुलेट हो गया, इमोशन से मैनिपुलेट हुआ, ऑपरेटर ने मैनिपुलेट किया, मुझे नहीं पता, पर यहाँ पर फंडामेंटल्स इसके ये बता रहे हैं 5 साल में ये शेयर सीधा यहाँ पर डबल है और अच्छा डिसरप्शन ये इंडस्ट्री में यहाँ पर ला सकता है। तो दिस इज़ योर चॉइस. अगर आप यहाँ पर चाह रहे हैं कि हाँ आप एलन MUSK के बातों से सहमत हैं और आप आगे जाना चाह रहे हैं, this is the share for you, जो दिल पे नहीं दिमाग पे आपके आ जाना चाहिए। एक सीक्रेट शेयर जिसमें मैं इन्वेस्ट करने का सोच रहा हूं और जो खास तौर पे ये बोनस शेयर है आपके लिए, जो खास तौर पे यहाँ पर ऑर्डर ले रहा है ये काम करने का। देखिए टेस्ला ने अपना टाई अप किया एक राज की बात पैनासोनिक के साथ, जो बात किसी को पता नहीं है। जो उसके गाड़ी में जो बैटरी यूज़ हो रही है वो पैनासोनिक बना रहा है, और इंडिया में अगर बैटरी यूज़ होगा तो एक खास बिजनेस बताएगा। क्या है ना जी, उसको मैं यूट्यूब में बता नहीं सकता हूँ, वो एक खास है और मैं अपने खास लोगों को ही बताना चाहता हूँ। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ये शेयर कौन सा है, सब्सक्राइब के बाजू में ज्वाइन है, ज्वाइन कर लीजिए। सारे मेंबर्स को मैं बताने वाला हूँ कि ये खास शेयर कौन सा है जो पोटेंशियल रखता है 1 लाख को 1 करोड़ बनाने का लॉन्ग टर्म में, और एक मल्टी बैगर स्टॉक है। दो सौ रुपये से कम का ये शेयर है और इसका पी भी दस रुपये से दस से कम का है। तो कहीं ना कहीं ये आपको एक मौका दे रहा है एक मल्टी बैगर स्टॉक बन के उभरने का। तो अगर आप जानना चाहते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि ना तो इसके बारे में कोई आर्टिकल है, ना इसके बारे में नेट में कोई जिक्र है, तो ये खास बिजनेस है जिसे मैंने स्टडी किया है। जानना चाहते हैं, सब्सक्राइब के बाजू में ज्वाइन है, ज्वाइन कर लीजिए। खास लोगों को यहाँ पर ये शेयर बताने वाला हूँ, बाकी पांच शेयर मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया है। अब बात करते हैं, आप ज्वाइन करेंगे तो बहुत सारे बेनिफिट आपको और भी देखने को मिलेगा, मेरे साथ आप इन्वेस्टिंग भी कर पाएंगे। अब MUSK के बारे में बात करते हैं, भाई उनका ओपिनियन क्या है और क्या ये वाकई में सही है। एक तरफ है, बोल सकते हैं कि बिल्कुल अगर ऐसा होता है कि सारी दुनिया ईवी पे शिफ्ट हो जाती है, जिसको होने में 10 साल लगेगा, जो उनका प्रोजेक्शन है, ये बात बिल्कुल सही है, तो उससे क्या होगा, तेल का दाम काफ़ी कम होगा, और जब तेल का दाम कम होगा तो एफएमसीजी स्टॉक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ेंगे, पेंट बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा बूम यहाँ पर आएगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं कॉन्ट्रा इन्वेस्टिंग करता हूँ। जहाँ तक मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं ईवी के पीछे नहीं भाग रहा हूँ। मेरे को पता है कि ईवी जो है वो डिस्काउंट हो जाएगा, डिस्काउंट हो जाएगा मतलब जितना भागना होगा 25-26 में भाग जाएगा, और जब सारे लोग वाकई में ईवी के तरफ जाने लगेंगे तब वो शेयर को गिराना चालू कर देंगे, प्रॉफिट बुक करना चालू कर देंगे, तो 2030 तक वो वापस से नीचे आ जाएगा, डाइल्यूट हो जाएगा। सीएजीआर मान के चलो 5% 10% से ज़्यादा उम्मीद नहीं है। लेकिन अगर आप कॉन्ट्रा इन्वेस्टिंग करेंगे, उसके अपोजिट इन्वेस्टिंग करेंगे कि जब यहाँ पर ईवी बढ़ेगा तेल गिरेगा, तेल गिरेगा तो कौन से शेयर बढ़ेंगे, वो शेयर में अगर आप निवेश करेंगे तो 2030 में भी वो शेयर ऊपर के तरफ रहेंगे और वो नीचे नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि लॉजिक बहुत कम लोगों को इसका पता रहेगा, और एफएमसीजी और पेंट बिजनेस खास तौर पे वो शेयर है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ये पेंट बिजनेस और इलेक्ट्रिक व्हीकल में क्या कनेक्शन है और क्यों क्यों यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल आने से, रेवोल्यूशन आने से पेंट बिजनेस में सदी का सबसे बड़ा बूम आएगा, ये आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करें। इस वीडियो में अगर आप 10,000 लाइक देते हैं तो आपका आगे आगे वीडियो में आपको बताऊंगा और ख़ास पेंट बिजनेस भी आपको बताऊंगा जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जानना चाहते हैं इस वीडियो में 10,000 लाइक, कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे। शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय तक, ताकि वो गलत शेयर में निवेश ना कर ले, सही शेयर में रिसर्च करके, सही सलाह, सही सजेशन के बाद, सही रिसर्च के बाद सही जगह निवेश करके भारत को आगे बढ़ाए। तो यहाँ पर ये काम आपका है कि इस वीडियो को शेयर करना है। market Maestroo के साथ नहीं जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो के साथ में। बेल आइकन को दबा के रखें ताकि जब भी मेरा वीडियो आए आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के साथ में।